Yes, so hello everyone, Hitesh here. Today we're gonna talk about the movie Terminator three: Rise of the Machine. As expected, ये movie मेरी सीरीज टर्मिनेटर का थर्ड पार्ट है और अगर आपने इसके पिछले दो पार्ट्स का एक्सप्लेनेशन नहीं देखा है तो आपको उन दोनों पार्ट्स के एक्सप्लेनेशन का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से भी जाकर उन दोनों पार्ट्स को चेकआउट कर सकते हैं। And now without wasting time चले आते हैं इस कहानी की मेन स्टोरी लाइन की तरफ। जैसा कि हमने इसके लास्ट पार्ट में देखा था कि साइबर डाइन को खत्म कर देने के बाद में कहीं स्काईनेट फिर से जन्म न ले ले, इस वजह से टी एट हंड्रेड ने अपने आप का सेक्रीफाइस कर दिया था और साथ ही जॉन कॉर्नर की जान बचा ली थी। और वहीं से इसके कंटिन्यूशन में दस साल आगे की अब हमें स्टोरी दिखाई जाती है। इस वक्त टाइम होता है दो हज़ार पाँच, जहां पर हम देख पाते हैं कि इस वक्त जॉन कॉर्नर अब करीब बीस साल का हो चुका है और यहाँ पर अब इसकी मॉम सेरा कॉर्नर की डेथ भी हो चुकी है। और साथ ही ये भी हमें पता चलता है कि जॉन ने अब पूरी दुनिया से अपना कनेक्शन तोड़ लिया है, ना ही कोई I D proof, ना ही कोई लीगल पहचान और ना ही कहीं रहने खाने पीने का ठिकाना। और इन सब के पीछे का रीजन ये होता है कि अगर फ्यूचर में स्काईनेट क्रिएट हो भी जाता है एंड अगेन वो पास्ट में जाकर अगर जॉन कॉर्नर को मारने की कोशिश करे तो कोई भी आइडेंटिटी प्रूफ ना मिलने की वजह से उनका वो मिशन वहीं पर फेल हो जाए। And that is the only reason यहाँ पर जॉन कॉर्नर दुनिया से बिल्कुल कटा कटा रहता है। लेकिन यह कहानी में एक ट्विस्ट ये है कि इस वक्त अभी तक जजमेंट डे नहीं आया है। अगर लास्ट movie की बात करी जाए तो उसमें टी एट हंड्रेड द्वारा बताया गया था कि जजमेंट डे नाइनटीन नाइंटी सेवन को आने वाला है, मगर इस वक्त तो सन दो हज़ार पाँच आ चुका है। तो आखिर क्या रीजन है जिसकी वजह से स्काईनेट ने अभी तक जजमेंट डे को नहीं लाया है? वेल, इसका जवाब आपको मैं इस कहानी में आगे दूंगा। Now coming back to the story, जहां पर हम देख पाते हैं कि इस वक्त अगेन जैसे कि पिछली दो मूवीज में हुआ था कि एक टेलीपोर्टेशन की मदद से फ्यूचर से एक और टर्मिनेटर को पास्ट में भेजा जाता है, मगर इस बार ये एक फीमेल होती है और इस टर्मिनेटर का नाम होता है टर्मिनेट्रिक्स और इसे शॉर्ट में कहा जाता है टी एक्स। और अगर इसकी अल्ट्रा ऑर्डिनरी एबिलिटीज के बारे में बात करी जाए तो ये किसी का रूप लेने में सक्षम तो है ही है, साथ ही इसके अंदर टी एट हंड्रेड की तरह एक अच्छा खासा मजबूत ढांचा भी है। और ऊपर से हमने जो इसके सेकंड पार्ट में टी वन थाउजेंड देखा था जिसके पास में एक मर्क्यूरी या फिर कहें लिक्विड मेटल बॉडी थी, वैसी ही एक ऊपरी परत टी एक्स के पास में भी होती है। और साथ ही ऐसे कई इनबिल्ट फीचर भी होते हैं जो कि हमें इस कहानी में आगे देखने को मिलेंगे। अब यहाँ लॉस एंजलिस में आते ही सबसे पहले तो टी एक्स अपने सामने मौजूद एक अमीर औरत को जान से मार देती है और वहीं पर उसके कपड़े और साथ ही उसकी गाड़ी लेकर वहां से निकल जाती है। उस कार में उस लेडी का फोन भी पड़ा होता है तो वहां से वो उसे हैक करके टोटल आठ जनों की डिटेल निकालती है। और अगर आपको शॉर्ट में बताऊं तो ये आठ जने वो लोग होते हैं जो कि फ्यूचर में जॉन कॉर्नर की रोबोट्स के अगेंस्ट जो फाइट होने वाली है उसमें साथ देने वाली टीम होती है। तो जब स्काईनेट को लगा कि जॉन कॉर्नर को मारना करीब करीब नामुमकिन है क्योंकि वो भी हर बार पास्ट में खुद को बचाने की कोई ना कोई तरीके निकाल लेता है, तो इस बार उसने सोचा क्यों ना जॉन कॉर्नर की पूरी टीम को ही उड़ा दिया जाए तो फ्यूचर में उसका साथ कौन देगा। और अब यही रीजन होता है कि इस वक्त टर्मिनेटर यानी कि टी एक्स को अपना प्राइमरी मिशन मिल चुका होता है इन आठ लोगों को टपकाने का। वहीं दूसरी तरफ एक और टाइम पोर्टल क्रिएट होता है जहां पर हम देख पाते हैं हमारी कहानी के lead character mister Arnold ji.
एंड एज यूजुअल पिछली दो movie के अकॉर्डिंग इस बार भी उनके पास कपड़े नहीं होते, नंगे पुंगे पहुंच जाते हैं पास ही के एक बार में। मगर लास्ट टाइम की तरह यहाँ पर इन्हें कोई बाइकर गैंग तो नहीं मिलता, बल्कि मिलता है एक मेल स्ट्रीपर। और अब उसे देखकर आर्नोल्ड का मन तो उस पर आना ही था, तो अब वो तो उसे बिल्कुल कॉपी करके बिल्कुल इसी तरह कपड़े पहनकर ड्रेसअप व्रेसअप रेडी हो जाते हैं। मगर यहाँ पर कहानी में एक छोटा सा ट्विस्ट है। इस बार पास्ट में टी एट हंड्रेड की जगह यहाँ पर भेजा गया है टी एट फिफ्टी को, जो कि पुराने वाले मॉडल से थोड़ा ज्यादा ड्यूरेबल, थोड़ा ज्यादा फास्ट और साथ ही थोड़ा ज्यादा पावरफुल है, क्योंकि ये किसी माइक्रो प्रोसेसर से नहीं बल्कि अपने फ्यूल सेल से चलता है। और अभी फ्यूल सेल क्या होता है वो भी मैं आपको इस कहानी में आगे बताऊंगा। वहीं पर आगे हम इस कहानी की एक और लीड कैरेक्टर से मिलते हैं जिसका नाम होता है केट ब्रेस्टर, जहां पर हमें पता चलता है कि उसकी उसके फियांसे के साथ में अब शादी होने वाली है और उसी की खरीदारी करने के लिए वो मार्केट आई होती है। जिस वक्त वो अपने पिता से बात भी कर रही होती है फोन पे, और यहाँ पर हमें पता चलता है कि उसके फादर यानी कि रॉबर्ट ब्रेस्टर एक जनरल है जो कि काम करते हैं सी एस आर में, यानी कि साइबर research सेंटर। और अगर शॉर्ट में कहूं तो C S R basically cyber dyne के कंपनी के ब्लास्ट हो जाने के बाद में उनकी research को आगे बढ़ाने का काम कर रही है। इनडायरेक्टली साइबर डाइन के अंदर जो प्रोजेक्ट्स आधे बचे हुए थे उन्हें कंप्लीट या फिर कहूं तो अपग्रेडेड वर्जन में बना रही है। वहीं दूसरी तरफ हम देख पाते हैं कि अब टी एक्स अपने सेकेंडरी मिशन में कामयाब होती नजर आती है, क्योंकि उसने अभी तक एक एक करके उन सभी आठ लोगों को जॉन से मार दिया होता है जो कि फ्यूचर में जॉन कॉर्नर की टीम में शामिल होकर रोबोट्स के खिलाफ लड़ने में उसकी मदद करने वाले थे। और यहाँ हम देखते हैं कि जॉन कॉर्नर का बाइक से एक्सीडेंट हो जाता है और इसी वजह से वो अपने आप को ठीक करने के लिए एक जानवरों के अस्पताल में पहुंच जाता है, क्योंकि उस वक्त उस जगह पर सिर्फ वही खुला हुआ था। वहां पर वो अपने आप को हील करने के लिए कुछ पेन किलर्स का जुगाड़ लगाता है, लेकिन हम वहां पर देख पाते हैं कि उस एनिमल हॉस्पिटल के अंदर जो काम करती है वो केट ब्रेस्टर ही है और उस वक्त वो हॉस्पिटल में ही थी। और अब वो अपने सामने एक चोर को चोरी करते हुए देखती है, इसी वजह से वो जॉन कॉर्नर को पास ही की एक छोटे से पिंजरे में कैद कर देती है और वहां से पुलिस को कॉल करती है। मगर तभी वहां पर एंट्री हो जाती है टी एक्स की और देखते ही देखते वो वहां पर हड़कंप मचाना शुरू कर देती है। उसके सामने जो भी आता है उसे दे धनाधन फायरिंग करके खत्म कर डालती है। अब इतनी सारी गोलियों की आवाज सुनते हुए केट डर जाती है और वहीं पर एक छोटे से खोपचे में डरकर छुपकर बैठ जाती है। मगर वहीं दूसरी ओर अब टी एक्स को एक छोटा सा ब्लड सैंपल मिलता है जिसे स्कैन करने पर उसे पता चलता है कि ये ब्लड सैंपल तो जॉन कॉर्नर का है। और इसी बीच मौका पाकर वहां से केट ब्रेस्टर भाग निकलती है। मगर जब तक वहां से केट बाहर निकल पाती तब तक वहां पर टी एक्स उसे पकड़ लेती है और उसे पूछती है कि आखिर जॉन कॉर्नर कहां पर है और उसे बस जस्ट जान से मारने ही वाली होती है। मगर तभी एंट्री हो जाती है टी एट फिफ्टी की और सीधा अपना ट्रक घुसा देते हैं उसी के पेट में और दे धनाधन घुसाते जाते हैं और वहां पर एक बहुत ही बड़ा ब्लास्ट भी हो जाता है, जहां पर अब वो सबसे पहले तो केट ब्रेस्टर को सेव करता है और उसके बाद में जॉन कॉर्नर को बचाने के लिए आके जाता है। मगर हम देख पाते हैं कि मलबे के अंदर जहां पर टी एक्स दबी हुई थी तभी उसका हाथ बाहर आता है और वहीं से हम देख पाते हैं कि इसकी बॉडी अंदर से एंडोस्केलेटन है, यानी कि जो पूरी तरीके से टी एट फिफ्टी का अंदर से जो मेटेलिक डिजाइन बॉडी होती है वो उसमें भी शामिल होती है, मगर उसके ऊपर जैसा कि टी वन थाउजेंड पर मर्क्यूरी डिजाइन लिक्विड मेटल चढ़ा हुआ था वैसा ही सेम कुछ इस पर भी चढ़ा होता है। और अब देखते ही देखते वो अपनी बॉडी को अगेन रीहील कर लेती है। और अब इस वक्त जॉन कॉर्नर और साथ ही टी एट फिफ्टी के आमने सामने मुलाकात होती है। तो जॉन उससे कहता है क्या तुम मुझे मारने आए हो? तो वहां पर टी एट फिफ्टी उससे कहता है कि नहीं, इस वक्त तुम्हारा जिंदा रहना जरूरी है। और साथ ही ये भी कहता है कि इस प्लेस से जितना जल्दी हो सके दूर भाग जाओ। और अब इसी वजह से जिस ट्रक के अंदर केट ब्रेस्टर होती है वहीं पर जॉन पहुंच जाता है। लेकिन यहाँ दूसरी तरफ अब completely T X T eight fifty का सामना करने के लिए तैयार थी। यहाँ पर आर्नोल्ड के हाथ में एक शॉटगन भी होती है और वो उससे उस पर धनाधन फायर भी करता है। मगर अब जैसा कि टी एक्स के पास में एक लिक्विड मेटल बॉडी होती है तो उन गोलियों का असर उस पर कुछ भी नहीं होता है। और फिर उसके हाथ में एक इनबिल्ड प्लाज्मा कैनन होती है जिसकी मदद से वो उस पर एक जोरदार शूट कर देती है। अब ये प्लाज्मा कैनन इतना खतरनाक होता है कि वो कुछ देर के लिए वहीं पर टी एट फिफ्टी को ऑफलाइन कर डालता है। और जब वो उन दोनों को पकड़ने के लिए जाती है तो उस वक्त तक वो दोनों ही वहां से भाग चुके होते हैं। इसीलिए टी एक्स उन्हें पकड़ने के लिए पास ही मौजूद सभी गाड़ियों को अपने अकॉर्डिंग मैनिपुलेट कर देती है। उसके पास में पावर होती है कि वो किसी भी डिवाइस या फिर किसी भी इलेक्ट्रॉनिक चीज को अपने अकॉर्डिंग चला सकती है। जिसके बाद में वो पहुंचती है एक बहुत ही बड़ी क्रेन के पास में। वहीं पर कुछ देर बाद में अब टी एट फिफ्टी भी वापस से ऑनलाइन हो जाता है। और अब जैसा कि उसका भी प्राइमरी मिशन था जॉन कॉर्नर को बचाना, तो वो भी उसे बचाने के लिए अब एक बाइक पर सवार हो जाता है। एंड एज यूजुअल जैसा कि टर्मिनेटर movie की पहचान है, shotguns, bike chasing, car chasing और साथ ही one to one combat fights, तो वैसे ही एक तगड़ी वाली कार चेजिंग सीन हमें यहाँ पर दिखाई जाती है जिसके अंदर एक बहुत ही बड़ी क्रेन इन दोनों के पीछे पड़ी होती है, जहां पर टी एट फिफ्टी उस क्रेन को रोकने के लिए उसी के ऊपर चढ़ जाता है। और एक काफी लंबे चलने वाले चेज सीक्वेंस के बाद में फाइनली एक ऐसा मोमेंट आता है जहां पर उस क्रेन की टक्कर हो जाती है और वो पूरी की पूरी क्रेन उल्टी हो जाती है, जिसे देखने के बाद में अब जॉन और साथ ही केट सोचने लगते हैं कि शायद अब वो टी एक्स खत्म हो चुकी होगी, मगर उस पर तो लिक्विड मेटल चढ़ा था तो वो खत्म कहां से होने वाली थी। और अब देखते ही देखते वो फिर से उठ खड़ी होती है, जहां दूसरी तरफ अब T eight fifty John Connor के साथ ही उसे बचाकर वहां से निकाल लेता है। अब रास्ते में आगे जाते वक्त जॉन उससे बात करता कहता है कि क्या मैं तुम्हें याद हूँ, एक वक्त था जब तुमने बचपन में मेरी जान बचाई थी। तो वहां पर टी एट फिफ्टी कहता है कि वो एक दूसरा मॉडल था और मैं एक दूसरा मॉडल, हमारे लाइनअप में सभी मॉडल्स एक जैसे ही दिखते हैं, मगर मैं उससे थोड़ा ज्यादा अपग्रेडेड हूँ। और तभी वो अपने सीने से अपना एक सेल्फ फ्यूल निकालता है और कहता है कि जब मेरी टी एक्स के साथ में फाइट हो रही थी तो उसने मेरे ऊपर एक प्लाज्मा कैनन से वार किया। हम सभी टी एट फिफ्टीज में दो सेल्फ फ्यूल होते हैं, अगर एक खराब हो जाए तो हम दूसरे पर भी अपना काम चला सकते हैं। हालांकि एक सेल्फ फ्यूल हमें करीब ढाई सौ साल तक जिंदा रहने और अपने आप को पूरी तरीके से चलाने में मदद करता है, मगर कोई बात नहीं, तुम्हारी रक्षा तो मैं एक सेल्फ फ्यूल के साथ तो कर ही सकता हूँ। और अब देखते ही देखते वो उसे कार से बाहर फेंक देता है और जैसे ही सेल्फ फ्यूल हवा के कॉन्टेक्ट में आता है तो पांच सेकंड में वो सेल्फ फ्यूल एक न्यूक्लियर बॉम्ब बनकर वहीं पर जोरदार फट जाता है। वहीं दूसरी ओर सीन शिफ्ट होता है टी एक्स पर, जो कि अब पहुंच जाती है केट ब्रेस्टर के फियांसे के घर पर और उसे भी जान से मारकर उसका रूप धर लेती है। थोड़ी देर बाद में जब वहां पर पुलिस पहुंचती है तो पुलिस को लगने लगता है कि ये केट ब्रेस्टर का होने वाला पति है, तो क्यों ना हमें इसे भी अपने साथ ले लेना चाहिए ताकि ये भी केट ब्रेस्टर को ढूंढने में हमारी मदद करे। यहाँ दूसरी तरफ हम देख पाते हैं कि टी एट फिफ्टी अब जॉन और साथ ही केट को लेकर पहुंचता है सैरा कॉर्नर के कॉफिन की तरफ, जहां पर हम साफ साफ देख पाते हैं कि सैरा कॉर्नर नाइनटीन नाइंटी सेवन में मारी गई थी। अब अगर आपको पुराने पार्ट्स का एक शॉर्ट एक्सप्लेनेशन दूं तो उसमें बताया गया था कि जजमेंट डे नाइनटीन नाइंटी सेवन में आने वाला है, मगर इस वक्त दो हज़ार पाँच आ चुका था। तो जॉन उससे पूछता है कि आखिर इन सब के पीछे माजरा क्या है, तो वहां पर टी एट फिफ्टी बताता है कि जजमेंट डे को कभी भी रोका नहीं जा सकता, हालांकि हम उसकी समय को बढ़ाकर उसे टाल जरूर सकते हैं, मगर जजमेंट डे आएगा जरूर और उसका काउंटडाउन अब शुरू हो चुका है, जो कि अब आज से तीन घंटे बाद में होने ही वाला है। तुम्हारी मॉम इस बात को जानती थी कि फ्यूचर में जॉन कॉर्नर को इन सभी बंदूकों की जरूरत पड़ेगी, इसलिए उन्होंने खुद की कॉफिन में ये सारे के सारे खुद के हथियार रखवा दिए। और अब देखते ही देखते वहां दूसरी तरफ पहुंच जाती है टी एक्स पूरी पुलिस फोर्स के साथ में, और अगेन यहाँ पर फायरिंग का आलम शुरू हो जाता है, जहां पर जॉन कॉर्नर को बचाते हुए टी एट फिफ्टी उसे कहता है कि कॉफिन में लेट जाओ और उसे अपने कंधे पर रखकर एक असॉल्ट राइफल के साथ में सभी पुलिस वालों पर धनाधन गोलियों की बौछार हो जाती है। और वहीं पर अब टी एक्स की भी एंट्री होती है, जो कि इस वक्त उसके फियांसे के रूप में होता है। तो वहां पर केट समझने लगती है कि ये मेरा फियांसे ही है और वो उससे मिलने के लिए आगे बढ़ने ही लगती है, मगर तभी वो अपना रूप चेंज करते करते अपने एक्चुअल फॉर्म यानी कि टर्मिनेट्रिक्स में आ जाती है और अगेन अपने प्लाज्मा कैनन के साथ में वार करने ही वाली होती है, मगर उससे पहले वहां पर आर्नोल्ड पहुंचकर एंटी टैंक बजूका के साथ में उसके ऊपर एक धमाका कर डालता है और वहां से फुल स्पीड में उन दोनों को लेकर निकल जाता है। थोड़ी देर बाद में हम देख पाते हैं कि टी एक्स का जो प्लाज्मा कैनन था वो पूरी तरीके से खराब हो चुका है और अब वो प्लाज्मा की जगह थोड़ी थोड़ी फ्लेम निकाल रहा है। इसका मतलब ये था कि अब उसके पास में एक न्यू अपग्रेडेड वेपन आ चुका होता है, यानी कि फ्लेम थ्रोअर। वहीं पर सीन शिफ्ट होता है सी एस आर में, यानी कि साइबर रिसर्च सेंटर, जहां पर अब प्रेसिडेंट की तरफ से कॉल आता है रॉबर्ट ब्रेस्टर को और वो उसे बताते हैं कि सभी गवर्नमेंट और मिलिट्रिकल कंप्यूटर्स के अंदर कोई एक ऐसा अनजाना वायरस आ चुका है जिसकी वजह से हमारा कोई भी डेटा रिकवरी या फिर ट्रांसफर नहीं हो पा रहा है, इसीलिए जितना जल्दी हो सके स्काईनेट को शुरू किया जाए। और अब यही रीजन होता है जहां पर रॉबर्ट ब्रेस्टर उस स्काईनेट को चालू कर देते हैं। अब यहाँ पर सबसे बड़ा एक प्लॉट रिवील होता है कि मिलिट्री और साथ ही गवर्नमेंट के जितने भी कंप्यूटर्स में जो अनजाना वायरस उन सभी को खराब कर रहा था, वो सब कुछ बेसिकली उस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी कि स्काईनेट की ही एक प्लानिंग थी। स्काईनेट खुद चाहता था कि वो उसे एक बार बस स्टार्ट कर दे और अब जैसा कि स्काईनेट कंप्लीटली स्टार्ट हो जाता है तो वो धीरे धीरे करके पूरी दुनिया के न्यूक्लियर कोड्स को एक्टिवेट कर देता है, जहां से सभी मिसाइल्स निकलकर पूरी इस दुनिया पर गिरने वाली होती है। देखा जाए तो एक तरीके से स्काईनेट ने इस पूरी दुनिया के हर कंप्यूटर, हर टेक्नोलॉजी को हैक कर लिया होता है। वहीं पर एक सीन और दिखाया जाता है हमें जहां पर टी एक्स ऑलरेडी इनकी सी एस आर फैसिलिटी में घुस चुकी होती है और यहाँ पहुंचकर वो प्रीवियस मॉडल्स यानी कि टर्मिनेटर के जो टी वन, टी टू और टी टेन होते हैं उन सभी को एक्टिवेट कर देती है।
देखा जाए तो बेसिकली ये सारे वही मॉडल्स होते हैं जो कि फ्यूचर में जाकर और अपग्रेड होकर इंसानों का खात्मा करने के लिए तैयार हो गए होते हैं। वहीं दूसरी तरफ अब रोड के बीच में खड़े होकर ये तीनों आपस में बातचीत करने लगते हैं, जहां पर जॉन टी एट फिफ्टी से कहता है कि आखिर टी एक्स की हिट लिस्ट में और कौन कौन शामिल है, तो वहां पर टी एट फिफ्टी बताता है कि उसके हिट लिस्ट में मिस्टर रॉबर्ट ब्रेस्टर भी है। और जैसे केट अपने पिता का नाम सुनती है तो वो कहती है कि मुझे मेरे पिता को बचाने के लिए जाना ही होगा, इसलिए चलो फटाफट मेरे साथ। और अब कुछ ही देर बाद में ये तीनों भी पहुंच जाते हैं सी एस आर के मेन हेडक्वार्टर्स में, जहां पर हम देख पाते हैं कि इस वक्त तक टी एक्स ने अपना शिकार ऑलरेडी रॉबर्ट ब्रेस्टर को बना लिया होता है, मगर उस वक्त तक वहां पर अब टी एट फिफ्टी भी पहुंच जाता है। और अब देखते ही देखते इन दोनों के बीच में एक घमासान युद्ध हो जाता है। और साथ ही हमें रॉबर्ट ब्रेस्टर की तरफ से ये भी पता चलता है कि एक घंटे में न्यूक्लियर वॉर स्टार्ट होने वाला है, इसलिए तुम दोनों को जाकर अभी क्रिस्टल पीक पहुंचना होगा, वहीं पर जाकर तुम सब कुछ कोऑर्डिनेट कर सकती हो और स्काईनेट को रोक सकती हो। अभी पूरी दुनिया तुम्हारे हाथों में है। मगर इतनी ही देर में वहां पर पहुंच जाते हैं सारे प्रीवियस टर्मिनेटर के टी वन, टी टू और टी टेन, जहां पर वो एक साथ उन पर हमला करना शुरू कर देते हैं। मगर मरते वक्त रॉबर्ट जॉन को क्रिस्टल पीक का पासवर्ड दे देता है। अब यहाँ एक तरफ तो केट अपने पिता के मौत के सदमे से उभर भी नहीं पाई थी, वहीं दूसरी ओर अब इन तीनों का खात्मा करने के लिए पहुंच चुकी होती है टी एक्स। तो वहां पर टी एट फिफ्टी इन दोनों से कहता है कि तुम दोनों प्लेन में बैठकर क्रिस्टल पीक की तरफ पहुंचो, तब तक मैं इसका सामना करता हूं। और अगेन यहाँ पर मेरी वन ऑफ the favourite एक धाकड़ फाइट शुरू हो जाती है। साथ ही हम यहाँ पर देख पाते हैं कि स्काईनेट ने अभी तक का उनका सबसे बेस्ट टर्मिनेटर बनाया होता है, जिसका नाम होता है टर्मिनेट्रिक्स, जिसका दूसरा नाम है अ किलिंग मशीन। हालांकि टी एट फिफ्टी भी उससे कुछ कम नहीं था और वो भी उसका जमकर मुकाबला करता है, मगर वो काफी ज्यादा अपग्रेडेड थी और इसी वजह से एक लंबी धुलाई कुटाई के बाद में वो टी एट फिफ्टी की मुंडी तोड़ देती है और साथ ही उसके अंदर अपना एक वायरस भी इंजेक्ट कर देती है ताकि टी एट फिफ्टी का जो प्राइमरी मिशन था वो उससे चेंज हो जाए और अब वो उल्टा जॉन कॉर्नर को बचाने की बजाय उसे जॉन से मारने की कोशिश करे। यहाँ दूसरी तरफ हम देख पाते हैं कि जॉन और केट पार्टिकल एक्सेलरेटर के बीच में से निकलकर सीधा रनवे तक भागने की कोशिश करते हैं, मगर जैसा कि अब पूरी कंपनी के अंदर सारी की सारी मशीन्स चालू बंद हो रही होती है तो वहां पर पार्टिकल एक्सेलरेटर भी चालू हो जाता है, जिसके अंदर न्यूट्रॉन, प्रोटॉन और साथ ही इलेक्ट्रॉन के सारे अणु काफी स्पीड में घूम रहे होते हैं। और अगर शॉर्ट में कहूं तो जब ये सारी चीजें स्टार्ट हो जाती है तो ये कुल मिला के अपने आसपास एक मैग्नेटिक फील्ड जनरेट कर देती है, जिस वजह से जब टर्मिनेट्रिक्स इनके पीछे उन्हें मारने के लिए आती है तो वो पार्टिकल एक्सेलरेटर उसे वहीं पर रोक लेता है और उसके पूरी की पूरी ऊपरी परत की लिक्विड मेटल को अपनी तरफ खींचने लगता है, जिससे बचने के लिए वो अपनी सर्कुलर सॉ का इस्तेमाल करती है और धीरे धीरे अपने आप को फ्री करने लगती है। वहीं दूसरी तरफ अब ये दोनों वहां से भागकर पहुंच जाते हैं रनवे की तरफ और एक प्लेन को स्टार्ट करने लगते हैं, लेकिन वहां पर पहुंच जाता है टी एट फिफ्टी। और अब जैसा कि टी एक्स ने उसका माइंड मैनिपुलेट कर दिया था तो उसके जो सारे सिस्टम और सारे जो मिशंस थे वो चेंज हो चुके थे, मगर उसके अंदर कुछ यादें पुरानी भी थी जिनके अंदर ये शामिल था कि उसे जॉन कॉर्नर को बचाना है। इसलिए वो उसे कहता है कि जितना जल्दी हो सके मेरे सामने से भाग जाओ, मगर फिर भी उसकी बॉडी उसकी तरफ आगे बढ़ने लगती है। इसलिए जॉन कॉर्नर उसे याद दिलाता है कि तुम्हें मुझे बचाने के लिए बनाया गया है, ना कि मुझे मारने के लिए। और वहीं पर टी एट फिफ्टी एक जोरदार वार कर देता है जॉन कॉर्नर पर नहीं बल्कि पास ही मौजूद कार के बोनेट पर, और कहीं वो अगेन अपने चेंज हुए मिशन की ओर अग्रसर ना हो जाए इसलिए वो अपने आप को ऑफलाइन कर देता है। जिसके बाद में जॉन और साथ ही केट सीधा निकल पड़ते हैं एक प्लेन की मदद से क्रिस्टल पीक पर, और जो रॉबर्ट ब्रेस्टर की तरफ से उसे पासवर्ड मिला था उसकी मदद से वहां के दरवाजे को खोलकर अंदर जाने ही वाले होते हैं, मगर इनकी प्रॉब्लम्स यहाँ पर खत्म कहाँ होने वाली थी। और देखते ही देखते यहाँ पर पहुंच जाती है टी एक्स। और फाइनली इस सिचुएशन को देखने के बाद में व्यूअर्स को लगने लगता है कि यहाँ पर तो इन दोनों का खात्मा पक्का है। बट अगेन यहाँ पर ग्रैंड एंट्री हो जाती है आर्नोल्ड की, जो कि उससे भी बड़ा हेलीकॉप्टर लेकर सीधा घुस जाता है क्रिस्टल पीक के मेन दरवाजे से और टी एक्स को वहीं पर धूल चटा देता है। और वहां से बाहर आने के बाद में जॉन को कहता है कि फटाफट से इसके अंदर चले जाओ, मगर हम देख पाते हैं कि वहां का दरवाजा तो बस जस्ट बंद होने ही वाला था, इसी वजह से वहां पर टर्मिनेटर उस दरवाजे के नीचे घुसकर उसे हाथों से रोक लेता है। और अब ये दोनों वहां से रेंगते रेंगते बाहर से अंदर जा ही रहे होते हैं, मगर तभी वहां पर हरामखोर टी एक्स फिर से उठ खड़ी होती है। अब हालांकि उसके पैर तो उस हेलीकॉप्टर के नीचे दबे हुए होते हैं, इसलिए वो अपने आप के पैरों को ही तोड़कर रेंगते रेंगते उन दोनों को मारने के लिए उनके पीछे पड़ जाती है। लेकिन इस वक्त तक यहाँ पर टी एट फिफ्टी ये बात जान चुका था कि वो उसे मार तो नहीं सकता मगर उसे रोक जरूर सकता है, और इसी वजह से अपनी बॉडी में पड़ा लास्ट फ्यूल सेल उस दरवाजे को बंद करके सीधा उसी के मुंह में ठोक देता है। और फिर पांच सेकंड बाद में वहां पर एक जोरदार धमाका होता है जिसके अंदर ये दोनों ही मारे जाते हैं। वहीं पर दूसरी तरफ जब जॉन और साथ ही कीट क्रिस्टल पीक के अंदर पहुंच चुके होते तो वो वहां से स्काईनेट को रोकने की कोशिश करते हैं, मगर तब यहाँ पर इस movie का सबसे बड़ा प्लॉट रिवील होता है कि ये कोई सैटेलाइट कंट्रोल हेडक्वार्टर्स नहीं है, बल्कि ये तो बस एक न्यूक्लियर बेस है जो कि बड़े धमाकों से बचने की एक जगह है। इस बात से जॉन और साथ ही केट को काफी ज्यादा गुस्सा आता है, मगर अब वो करे भी तो क्या करे, क्योंकि जैसा टी एट फिफ्टी ने कहा था कि जजमेंट डे तो आकर ही रहेगा, उसे रोका नहीं जा सकता, बस खाली टाला जा सकता है। नाइनटीन नाइंटी सेवन में वो जजमेंट डे नहीं आया, मगर इस वक्त आने वाला था। और अब देखते ही देखते पूरी दुनिया में सारी न्यूक्लियर मिसाइल्स ऑटोमेटिकली स्टार्ट होकर दुनिया के अलग अलग कोनों में गिरने लगती है और अब पूरी दुनिया इनके भयंकर ब्लास्ट में खत्म होती नजर आती है। जहां पर अब इन दोनों ने अपनी किस्मत को ये समझ लिया था कि फ्यूचर में रोबोट्स और इंसानों की जंग होकर ही रहेगी, जिसके लिए अब हमें प्रिपेयर होना जरूरी है। और इसी शानदार सस्पेंस के साथ में ये movie यहीं पर खत्म होती है। सो गाइज, आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज मुझे लाइक और comment करके जरूर बताइएगा, और अगर पहली बार इस चैनल पर आए हैं तो इसे जरूर सब्सक्राइब भी कीजिएगा। इसके बाद में मैं इसका फोर्थ पार्ट जल्दी ही आपके लिए लेकर आऊंगा। तब तक के लिए keep watching and stay safe, and one more time guys, thank you very much for watching this video. मिलते हैं अगले वीडियो में।
Oh partigiano, portami via. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Oh partigiano.
Portami via, che mi sento di morire. Se io muoio da partigiano, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellire e seppellire lassù in montagna. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e seppellire lassù in montagna, sotto l'ombra di un bel fiore.